आदने अदेक्स मोदे नीना एक मंडल मेरे प्यारे साथियों नमस्कार आज की वाद विवाद पर्तियों की तगा विशे है सदन की राय में आर्थिक आरेक्षन से सभी का उठान संभव है महविशे के पक्स में अपने तर्फ पस्तूत करते हैं ये शित कर दूँगी की आर्थिक आरेक्षन से ही सभी का उठान संभव है मानने वर आरेक्षन दलित और सोसी समाज को उपर उठाने के लिए लाया गया था परन्तु आज ये एक राजनेतिक मजबूरी बन गया है जहां सभी वर्गों को सम्माल लाने के लिए उठाएगे इस कदम ने सामाने वरेक्षन के लोगों को निम्स्तर पर ना खड़ा किया है मानने वर अगर आजब भारतिय सम्माज की आर्थिक इस्ति कांखलन करें तो हम देखेंगे गरीबी हर वरग में जलक रही है लोग अपनी आधार भूताव सकताओं की पूर्टी करने में भी दुरबर हो रहे है मानने वर भारत का केवल दलित पिछडी जातिया रुसुची जातिया जन जातिया ही गरीबी की मात नहीं जे रही बलकि सम्माने वर के लोग भी अर्थ के अभाव में मर मर जी रहे हैं क्या उनकी रह ध्यान गया है किसी का सवालों को मिलता दूद भूके बच्चे एकुलाते हैं मा की छाती से लिपट लिपट कर जाडों की रात बिताते हैं मानने वर यही परिदर से आज सबी की समक्स हो गया है अमीरी और गरीवी की स्खाई में संपंता और विपंता हर वरग और तबके में देखी जा सकती है फिर आरक्षन का अधार जात ये क्यों दोक्तर भीमराव अमबेड कर ने जब आजादी के बाद समीधान का निर्मान किया तो उन्होंने आरक्षन के वर पिछडी जातियों के लिए बताया और इस बात पर जोर दिया कि दस साल बाद इसे समाप कर दिया जाए किसी भी सूरत में आरक्षन की परनाली को आगे ना बढ़ाया जाए परन्तु ये देश के लालची लेता अपनी वोट भेंग बरने का मादेम इस आरक्षन को बना रहे हैं और देश को बरबाद किये जा रहे हैं मानने वर आज आवे सकता है समीधान में कुछ आमूलचूल परिवर्तन करने की क्योंकि आज आवा सकता है समीधान में कुछ आमूलचूल परिवर्तन करने की क्योंकि एक यूग के बाद देश काल की वातावरन परिस्तिया भिन भिन हो जाती है सभी को एक ही डंडे से नहीं आका जा सकता है आजारक्सन जरूरी है आर्थिक रूप से पिछडों के लिए ना कि किसी जाती विशेश के लिए आजारक्सन जरूरी है सिक्ष्या के लिए आजारक्सन जरूरी है नोकरी के लिए आजारक्सन जरूरी है देश की आर्थिक वेवस्ता को सुदारने के लिए ना कि जातीगत भेत भाव को बढ़ाने के लिए मैं अपने विपक्सी वक्ताओं से कहना चाहूं की कि जब मेरा देश चल रहा था आरक्षन की आग में मंडलायो के आहकार में कि जब मेरा देश चल रहा था आरक्षन की आग में मंडलायो के आहकार में तब ये राजनेतिक नेता तमसाबीन होकर अपने राजनेतिक सवार्थ की पूर्ती करते हुए अपना उलू सिदा कर रहे थे मानने वर मैं पूछती हूँ कि किस किस का निवाला छिनोंगे किस किस की तबाई देखोगे कि मैं पूछती हूँ किस-किस का निवाला छीनोगे किस-किस की तपाई देखोगे भूका नंगा भारत तुम कब तक तस्वीरों में देखोगे मानेवर देश के लगा नेता हो दुआरा आर्थी कारक्षन में बदलाब ने करना यही साबित करता है कि वैं किसी भूके के मुँए से रोटी छीने का परियास कर रहे है मानेवर आजादी के बाद सामाजी को सेक्सिनिक रूप से पिछडे अज काफी आगे निकल गए है और सामानेवर का युवा ये नहीं समझ पा रहा कि जिस पूर्वे वरती सोसनवाद में उसका कोई हाथ नहीं उसका दंडव है क्यों बुगत रहा है मानेवर गरीबी अपने आप में एक अभी साप है किसी गरीब की कोई जाती नहीं होती कि गरीबों की जात ना पूछो तो अच्छा है कई चहरे नकाब हो जाएंगे ये बात ना पूछो तो अच्छा है मानेवर अगर आज आठी कारक्षण पर आरक्षण होता है तो यह आठी ग्रूप से पिछडे लोगों के लिए संजीवनी का कारे करेगा और एक ससक्त और सम्रण समाज की आधार सिला रखेगा एम इसे सम्मानेवर अन्य विल्गों के बीच आ रही वेचारिक दरार को भी भरा जा सकता है अंद में मैं अपने वक्तावे को विराम देते हूं यही कहना चाहूंगी कि कल तक सी साता सब देख देख जाते थे आज तूट गया सब बच बच के जाते हैं ये वक्त है सहाथ ये वक्त है सहाथ दिन के सब के आते हैं दिन सब के आते हैं जाही जाह भरत